आज की ये वीडियो मेरी बहनों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि मलाई से मक्खन और देसी घी तक का सफ़र बहुत सी औरतों के लिए बड़ा सरदर्द होता है। पहले मलाई जमा करो, इसको जाग लगाओ, मक्खन निकालो, फिर इसका देसी घी बनाओ। सारा दिन लग जाता है इस एक काम में। और आज मैं आपको झटपट मलाई से डायरेक्ट देसी घी निकालने की ऐसी टिप बताने वाली हूँ कि वीडियो देखकर आपको मज़ा आ जाएगा। और यकीन माने इतनी सी मलाई से इतना ढेर सारा देसी घी आपने पहले कभी नहीं निकाला होगा। एक एक कतरा देसी घी का हम मलाई से निचोड़ कर निकालने वाले हैं, बिल्कुल भी मेस क्रिएट किए बगैर, क्योंकि सबसे मुश्किल काम मक्खन निकालना, जग और ढेर सारे बर्तनों की चिकनाई साफ़ करना है और इसमें हम कितना घी ज़ाया कर जाते हैं।
बिल्कुल।
तो चलें शुरू करते हैं इस वीडियो को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। सबसे पहले तो मलाई इकट्ठी करें तो कभी भी फ्रिज में नीचे वाले पोर्शन में मत रखें, हमेशा इसे फ्रीज़र वाले खाने में जमा करें ताकि जब आप देसी घी बनाएं तो इसमें किसी भी किस्म की स्मेल ना आए और एक भीनी भीनी मज़े की खुशबू पूरे घर में फैल जाए, सबको पता चले कि आज देसी घी बनाया है। फ्रीज़र से निकाल कर मैं ये मलाई डायरेक्ट देगची में डाल रही हूँ। इसमें मैंने कोई दही की जाग नहीं लगाई, थोड़ी देर के लिए बाहर रखा और इसे देगची में डालकर गर्म करना शुरू कर दिया। अब आपको मलाई की जाग लगने का भी इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। कहाँ सर्दियों में मलाई को जाग लगाएं फिर कहीं जाकर इसका मक्खन निकालें। आप इसे डायरेक्ट फ्रीज़र से निकालें, कुछ देर के लिए बाहर रखें ताकि पिघल जाए और फिर से डायरेक्ट चूल्हे पर रख दें। ये देखें ये अच्छे से गर्म हो गई है, पिघल गई है। इसे पाँच मिनट तक इसी तरह पका लें। जब आप देखें कि मलाई अच्छे से पक चुकी है, गर्म हो चुकी है, तो आप इसमें जग भरकर पानी डाल दें। जैसे मेरी तकरीबन डेढ़ किलो मलाई थी, मैंने एक लीटर से ज़्यादा इसमें पानी शामिल किया है। तो इसे पानी डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब ये देखें कि घी साथ ही ऊपर आना शुरू हो जाएगा। ये देखें, चेक करें, घी ऊपर आ रहा है। आपको पता है कि घी पानी में जज़ब नहीं होता, घी हमेशा ऊपर आ जाता है। तो आपको ये फ़ायदा है कि आपका तमाम घी पानी डालने की वजह से ऊपर आ जाएगा। और याद रखें कि सादा पानी, मैंने नल का पानी इसमें शामिल किया है, ठंडा पानी नहीं शामिल किया। अब इसमें पानी को हमने पकाना है, अच्छे से उबाल देने हैं ताकि जो तमाम घी है वो ऊपर आ जाए। मैं इसे चूल्हे से उतार चुकी हूँ और ये देखें इसके ऊपर घी आना शुरू हो चुका है। जैसे ही झाग हटेगी घी नज़र आना शुरू हो जाएगा। अब इसे मैं ठंडा कर चुकी हूँ, इसके ऊपर घी आता जाएगा। ये देखें अच्छे से घी ऊपर आ रहा है। मुकम्मल तौर पर ठंडा होने के बाद मैं फ्रिज में रख दूंगी। चाहें तो ओवरनाइट फ्रिज में रख सकते हैं। ये देखिए अच्छे से ही ठंडा हो चुका है और पूरे का पूरा घी ऊपर जम चुका है तह की सूरत में। ये देखें यहाँ पर मैं देसी घी को हाथों की मदद से ही निकाल कर अलग बर्तन में जमा कर लेती हूँ ताकि इसे गर्म करके हम अपनी बरनी में डाल सकें।
तो देखें कितनी मोटी लेयर है जो देसी घी की उतर रही है और इतनी आसानी से आप ये देसी घी तैयार कर सकते हैं। अब इसी तरह तमाम घी को मैं ऊपर से उतार लेती हूँ। हाथों की मदद से आप ये घी निकालते जाएं, क्योंकि आप हाथों की मदद से निकालेंगे तो आपको आइडिया होगा कि घी पीछे बिल्कुल भी नहीं बचेगा। आप अच्छे से इसे निकाल लें। इसी तरह से ये देखें तमाम घी, ये देखें कितनी मोटी लेयर है इसकी देसी घी की, बआसानी हम उतार लेंगे। इसी तरह मैं सारा घी निकाल लेती हूँ। बहुत ही आसान तरीका है देसी घी बनाने का और मेरा ख्याल नहीं कि अभी तक यूट्यूब पर किसी ने भी इतना आसान तरीका आपको देसी घी निकालने का बताया होगा। तो मैं अपनी फैमिली में जिस जिस को भी बताती हूँ ये घी निकालने का तरीका, तो वो ख़ुद हैरान होते हैं कि वाकई इससे तो पूरा का पूरा घी, बल्कि ज़्यादा एक्स्ट्रा घी निकल कर आता है। जितना भी जो हम ज़ाया कर जाते हैं, जो छिड्डी बनाते हैं, गरम करते हैं मक्खन को, इतनी छिड्डी नीचे बनती है, वो सब उसमें भी घी होता है, तो वो कितना ज़्यादा वेस्ट होता है, जग में वेस्ट होता है, मक्खन निकालते हुए वेस्ट होता है। तो इस तरह देखिए आप पूरे का पूरा देसी घी आसानी से निकाल सकते हैं। तो मैं हाथों की मदद से इसलिए कर रही हूँ ताकि मुझे आइडिया हो कि छोटा से छोटा दाना भी जो घी का है जमा हुआ वो मैं निकाल सकूँ। ये देखें अच्छे तरीके से इसे साफ़ कर लेना है। अब पीछे क्या बचा है? कुछ भी नहीं, मतलब सारा का सारा देसी घी हम निकाल चुके हैं, पीछे कुछ भी नहीं है, इसमें बिल्कुल भी घी नहीं है। ये मतलब अब वेस्टेज है, इसको वेस्ट कर दें, इसको ज़ाया कर दें, ये कोई भी इसमें अब चीज़ नहीं है काम की। तो इसी को गर्म करते थे हम तो कितना टाइम लगता था हमें, अब हमने सिर्फ देसी घी गर्म करना है। ये देखें जो मैंने ऊपर से सारा देसी घी उतारा था, इसको चूल्हे पर रख कर अब मैं गर्म करना शुरू कर दूंगी। यकीन करें पाँच मिनट में सिर्फ आपका देसी घी तैयार हो जाएगा। और इसको आप गर्म कीजिए, साथ ही चम्मच को चलाते जाएं। अब यहाँ पर आपने इसको वेट नहीं करना कि मैं पड़ा रहने दूँ, नहीं तो ये उबल जाएगा, ये जल जाएगा। पाँच मिनट का काम है, फटाफट से हो जाएगा। ये देखिए खड़े खड़े ही मैंने जल्दी से इसको गर्म करना शुरू कर दिया। जो ऊपर झाग है ना वाइट सी, ये ब्राउन हो जाएगी, जल्दी से ये बन जाएगा, क्योंकि अब इसमें ना छिड्डी है ना वो कोई जो बलाई में होता है, मक्खन में होता है, ये वो चीज़ अब इसमें नहीं है बिल्कुल भी। सिर्फ प्योर देसी घी है। ये हल्का सा जो हमारा पानी आया था साथ, ये बस वो है, हम इसको साफ़ कर लेंगे। अब ये देखें, ये जब तक ये ऊपर से झाग गायब हो जाएगी, ये हमारी निशानी है, हमारा देसी घी तैयार हो जाएगा। कितनी प्यारी खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। और कलर चेक करें आप, देसी घी का कलर चेक करें, कितना खूबसूरत कलर है।
तो ये अब अच्छा सा पकना शुरू हो गया, झाग भी जो है वो ख़त्म होना शुरू हो चुकी है। ब्राउन हो जाएगी थोड़ी सी जो है जल जाएगी झाग जो है तो आपका देसी घी रेडी हो जाएगा। इसी तरह चम्मच चलाते हुए सिर्फ पाँच मिनट हम इसे पका लेंगे। तो देखें ढेर सारा देसी घी, आप देखें मक्खन कितना था मेरा, मतलब आठ दस दिन की थी बलाई, तो दो किलो दूध में से जितनी उतरती है। और आप देसी घी चेक करेंगे माशाल्लाह मैंने कितना ज़्यादा मिकदार में घर में तैयार किया। और मैं इसी तरह बनाती हूँ, बहुत अरसा हो गया है मुझे इसी तरह देसी घी निकालते, तो सोचा आज आपके साथ भी इस वीडियो को शेयर किया जाए ताकि आगे रमज़ान में भी आप देसी घी घर में इसी तरह निकालें और पराठे बनाएं और इस्तेमाल करें। ओके जी, दो मिनट मज़ीद मैंने इसको पकाया है। तो देखें इसकी झाग भी ख़त्म हो चुकी है और नीचे वो जो थोड़ी सी छिड्डी थी या लस्सी थी जिसको कहते हैं वो भी ब्राउन हो चुकी है। देखें कितना कमाल का ज़बरदस्त सा हमारा देसी घी तैयार है। कलर और इसकी खुशबू अब मैं आपको यहाँ पर तो नहीं बता सकती, आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा। अगर आपको मुश्किल लग रहा है तो मेरी माने तीन से चार दिन की बलाई के साथ ये मेरा तरीका आजमा कर देख लें, आपको ख़ुद ही पता चल जाएगा कि कितना ज़्यादा देसी घी और कितनी आसानी से निकला है। मतलब तीन चार दिन के दूध की बलाई को आप गर्म करें और मेरे इसी मेथड के साथ आप इसका देसी घी निकाल कर देखें तो बहुत ज़बरदस्त। ये देखें कितना ज़बरदस्त देसी घी तैयार हो चुका है। जो हल्की सी लस्सी या छिड्डी थी वो नीचे लग चुकी है, जल चुकी है, मतलब कि ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसको इसको छान लेंगे देसी घी को और अपनी बर्नी में निकाल लेंगे। थोड़ा सा मैं इसको ठंडा होने देती हूँ ताकि मैं इसको इजीली छान लूँ। माशाल्लाह से चेक करें आप कितना खूबसूरत इस तरह का कलर तो मक्खन से भी नहीं आता होगा जिस तरह का कलर अब आया। और ये देखें जो इतनी मोटी मोटी लेयर नीचे छिड्डी की होती थी वो भी नहीं है, टोटल देसी घी है ये। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ बर्नी में। लोहे की जो स्टील की या छाननी जो होती है, पोनी जो होती है चाय वाली, तो उसमें मैं इसको छान कर निकाल लेती हूँ। ये देखिए जो जला हुआ थोड़ा सा था पार्ट वो इसमें जाली में रह जाएगा और प्योर देसी घी हमारे पास आ रहा है। और कितना आसान मेथड मैंने आपके साथ शेयर किया है कि इवन आप अपनी बच्चियों को कह सकती हैं कि ये फ़ौरन देसी घी निकालो जी, और बहुत खुशी खुशी निकालेंगी। चलें जी, मैं इसको सारे का सारा इसमें बर्नी में डाल देती हूँ। इंशाअल्लाह ताला ये जो है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, मुझे उम्मीद है कि पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव होगी।
तो ज़रूर जो है इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। काफ़ी अरसे बाद मैं वीडियो बना रही हूँ, उम्रे पर गई थी, वहाँ से आई, काफ़ी देर हो गई मुझे, पंद्रह बीस दिन हो गए उम्रे से आए हुए भी। तो बस दिल ही नहीं किया कि वीडियो मैं बनाऊँ कोई कुकिंग की, तो बस ये देसी मलाई मेरी इकट्ठी हुई थी, तो सोचा चले मैं देसी घी बनाती हूँ, साथ इसकी वीडियो भी बना लेती हूँ, आपके साथ शेयर भी करूँगी। चलें जी, ये सारा देखें मैं निकाल चुकी हूँ। आप देखें कि इवन के एक एक ड्रॉप इसमें से निकल चुका है, बिल्कुल भी देसी घी जो है हमारा ज़ाया नहीं हुआ, ना ही हमने कोई मेस क्रिएट किया। ये देगची जो है आसानी से साफ़ हो जाएगी, हल्का सा पानी डालें और आसानी से इसको साफ़ कर लें। चलें चेक करें, अब आप देसी घी चेक करें कि कितना ज़बरदस्त निकला है। ये तकरीबन एक किलो वाला जो डिब्बा होता है देसी घी का, जो बाज़ार से आप कंपनी का लेते हैं, अब ये देखें तकरीबन पौना है, पौना तकरीबन बना है देसी घी। तो चेक करें कि हमने कितना ज़्यादा माशाल्लाह से देसी घी निकाल लिया है, पूरा का पूरा देसी घी निकल कर आ चुका है, बिल्कुल भी ज़ाया नहीं हुआ, बिल्कुल मेस क्रिएट नहीं किया हमने। और इतनी आसानी से ये शुद्ध देसी घी घर में ही तैयार कर लिया। तो वीडियो अच्छी लगी और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। दुआओं में याद रखिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।